क्या आप कितना भी नहा लेते हैं और कितनी भी बार कपड़े बदल लेते हैं, फिर भी आपकी बॉडी खासकर बगलों से पसीने की बदबू आती है? अगर आपका जवाब हाँ है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यह कॉमन समस्या है। बगल की दुर्गंध किसे अच्छी लगती है भला? यह हमें और चिंतित कर देती है जब हम और लोगों के साथ होते हैं। ये हमारे व्यक्तित्व पर बुरा प्रभाव डालती है। यह ऐसी समस्या है जिससे ना चाहते हुए भी लोग आपसे दूर भागने लगते हैं। यदि आप भी अंडर आर्म की गंध को दूर भगाना चाहते हैं तो कुछ आसान से घरेलू उपायों को अपनाएं जो आपको इस समस्या से छुटकारा दिलाएगा। नहाने के बाद थोड़ा सा बेकिंग सोडा पानी के साथ मिलाकर अपने अंडर आर्म्स और बॉडी पर लगाएं।
थोड़ा सा।
इसके बाद उसे साफ तौलिए से पोंछ लें। बेकिंग सोडा आप डियो लगाने के बाद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा एक चम्मच पानी में दो बूंद टी ट्री ऑयल मिलाएं और रुई की मदद से उसे अंडर आर्म्स पर लगाएं। दिन में दो बार करें। नहाने के पहले आयोडीन की कुछ बूंदें अपने अंडर आर्म्स पर लगाएं। फिर एक मुलायम ब्रश से अपने अंडर आर्म्स को अच्छे से लेकिन हल्के से स्क्रब करें तीन से चार मिनट तक। फिर कुछ देर रहने दें और थोड़ी देर बाद नहा लें। आलू का स्लाइस काटकर अंडर आर्म्स पर रगड़ें और फिर कुछ देर तक छोड़ दें। इसके बाद इसके ऊपर ही अपना डियो लगा लें। दिन में एक से दो बार करें। उंगलियों पर थोड़ा एलोवेरा लेकर अंडर आर्म पर लगाएं। पूरी रात लगा रहने दें। रोज़ाना नहाने के बाद उंगलियों पर थोड़ा सा नारियल तेल लें और उसे सीधा अंडर आर्म्स पर लगाएं। दिन में दो से तीन बार करें, लेकिन तेल लगाने से पहले अंडर आर्म्स की अच्छी तरह से सफाई कर लें। कुछ ना मिले तो केवल नींबू को ही अंडर आर्म्स पर रगड़ लें। कुछ मिनट रखने के बाद ठंडे पानी से धो लें। रोज़ाना नहाने से पहले ऐसा करना है। एक स्प्रे की बोतल लें, उसमें पानी डालें, उसमें लेवेंडर की कुछ बूंदें मिलाकर अच्छी तरह से उसे सेक कर लें। इस स्प्रे को डियो की तरह रोज़ाना सुबह अंडर आर्म्स पर छिड़कें। एक छोटी कटोरी में सेब का सिरका लें। अब इसमें रुई डुबोकर अपने अंडर आर्म्स पर लगाएं। बेकिंग सोडा और नींबू का रस को बराबर मात्रा में मिलाकर नहाने से पहले इसे अपने अंडर आर्म्स पर लगाएं। दो से तीन मिनट के लिए रहने दें और फिर नहा लें। इसके अलावा आपको रोज़ाना एक से दो कली लहसुन खाना है, खूब पानी पीना है। इसके अलावा लाइट कलर और कॉटन के कपड़े ही पहनने हैं। तो ये था कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिसे अपना करके आप अपने अंडरआर्म्स की बदबू से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ऐसे informative videos के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।